Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज की क्लास में हम प्रतिदिन बोले जाने वाले कुछ अंग्रेजी वाक्यों की practice करेंगे जो हम प्रतिदिन बोलते हैं। तो गाइस, यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि प्रतिदिन के वीडियो आपको मिलते रहें। और यदि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, मैं बहुत भाग्यशाली हूँ। इसे हम English में कहेंगे I am very lucky. मैं बहुत भाग्यशाली हूँ, I am very lucky. Next है,
चलो साथ चलते हैं। यदि आपको किसी से ये कहना है कि चलो साथ चलते हैं तो English में कहेंगे लेट्स गो टुगेदर. चलो साथ चलते हैं, लेट्स गो टुगेदर. चलो साथ चलते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है,
मुझे एक मौका दो। यदि आपको किसी से ये कहना है कि मुझे एक मौका दो तो English में कहिए गिव मी अ चांस। मुझे एक मौका दो, गिव मी अ चांस। मुझे एक मौका दो। नेक्स्ट सेंटेंस है, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। यदि आप किसी से ये कहना चाहते हैं कि मुझे कोई आपत्ति नहीं है तो English में कहेंगे I don't have any issue. मुझे कोई आपत्ति नहीं है, I don't have any issue. मुझे कोई आपत्ति नहीं है। मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा, या फिर हम कहते हैं ना मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगी, तो हम English में कहेंगे I will wait for you. मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा, I will wait for you. मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, बस इसे भूल जाओ। अक्सर हम इस सेंटेंस को कई बार बोलते हैं कि बस इसे भूल जाओ, तो हम English में कहेंगे जस्ट फॉरगेट इट। बस इसे भूल जाओ, just forget it. Forget means होता है भूल जाना, जस्ट फॉरगेट इट। नेक्स्ट है, आपने क्या कहा। यदि आप किसी से ये पूछना चाह रहे हैं कि आपने क्या कहा तो English में कहेंगे व्हाट डिड यू से। आपने क्या कहा, व्हाट डिड यू से। आपने क्या कहा। नेक्स्ट सेंटेंस है, मैं पूरा प्रयास करूँगा। जब भी हम किसी से ये कहते हैं ना कि मैं पूरा प्रयास करूँगा किसी भी चीज़ को करने के लिए, तो हम English में कहेंगे I will try my best. मैं पूरा प्रयास करूँगा, I will try my best. Next sentence है, तुम अपना काम कर रहे हो। यदि हमको किसी को ये कहना है तो हम English में कहेंगे you are doing your work. Do means होता है काम करना। तुम काम कर रहे हो, you are doing your work. तुम काम कर रहे हो। नेक्स्ट सेंटेंस है।
हम बहुत खुश हैं। जब भी हमें किसी को बताना है कि हम बहुत खुश हैं तो English में कहेंगे वी आर वेरी हैप्पी. हम बहुत खुश हैं। We are very happy. हम बहुत खुश हैं। खुश होने की English होती है हैप्पी। नेक्स्ट सेंटेंस है,
मैं अपना काम करूँगा। जब भी हम किसी को ये सेंटेंस कहते हैं ना कि मैं अपना काम करूँगा, English में कहेंगे I will do my work. मैं अपना काम करूँगा। I will do my work. मैं अपना काम करूँगा। नेक्स्ट सेंटेंस है, मैं उससे बात कर रहा हूँ। जब भी हमें किसी को ये कहना है कि मैं उससे बात कर रहा हूँ तो हम English में कहेंगे I am talking to him. मैं उससे बात कर रहा हूँ। I am talking to him. मैं उससे बात कर रहा हूँ। नेक्स्ट है, मैं उससे बात करूँगा। जब हम किसी को ये बताना चाह रहे हैं कि मैं उससे बात करूँगा तो English में कहेंगे I will talk to him. मैं उससे बात करूँगा। I will talk to him. मैं उससे बात करूँगा। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, वह अपनी गलती स्वीकार कर रहा है। यदि हमें किसी को ये कहना है ना कि वह अपनी गलती स्वीकार कर रहा है, English में कहेंगे he is accepting his mistake. वह अपनी गलती स्वीकार कर रहा है। He is accepting his mistake. वह अपनी गलती स्वीकार कर रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस है, मैं तुमसे कुछ पूछ रहा था। इस सेंटेंस को हम अक्सर दिन में कई बार बोलते हैं कि मैं तुमसे कुछ पूछ रहा था। English में कहेंगे आई वॉज आस्किंग यू. मैं तुमसे कुछ पूछ रहा था। I was asking you. मैं तुमसे कुछ पूछ रहा था। I was asking you. Next sentence है, मैंने उससे मदद मांगी थी। इस सेंटेंस को भी हम दिन में अक्सर कई बार बोलते हैं कि मैंने उससे मदद मांगी थी। English में कहेंगे I had asked for his help. मैंने उससे मदद मांगी थी। I had asked for his help. मैंने उससे मदद मांगी थी। नेक्स्ट है, कहीं मत जाओ। यदि आप किसी को ये कहना चाह रहे हैं कि कहीं मत जाओ तो English में कहेंगे डोंट गो एनीवेयर. कहीं मत जाओ। Don't go anywhere. कहीं मत जाओ। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है,
मुझसे बात मत करो। हम दिन में कई बार बोलते हैं किसी से भी कि मुझसे बात मत करो, तो English में कहेंगे don't talk to me. मुझसे बात मत करो, don't talk to me, मुझसे बात मत करो। तो गाइस I hope आज की क्लास आपको पसंद आई हो। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि प्रतिदिन के लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। Okay guys, thanks for watching this video. Video देखने के लिए धन्यवाद।